सीरीज के अंदर पूछे जाने वाले कुछ बेहतरीन पैटर्न में से एक बहुत ही यूजुअल और बहुत कॉमन पैटर्न हमारे पास में होता है अल्टरनेट लॉजिक्स का। जब एक से ज्यादा तर्क आपके पास में एकांतर फॉर्म में चल रहे हो, ये सबसे फेवरेट क्वेश्चन रहे हैं पिछले चार पांच साल के जितने भी एग्जामिनेशन हैं उनके अंदर। तो ये शानदार पैटर्न जो है इसको जब तक तोड़ेंगे नहीं इस सेशन में तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो सेशन को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। स्टार्ट करते हैं इसको, आइए। यहां हमारे पास में देखो one eight nine sixty four twenty five two one six four nine. Next हमारे पास में यहां पर क्या आएगा सर? संख्याओं को देखते ही क्लियर है हमको, तो इनको तो देखते ही हम पहचान जाते हैं कौन सी संख्याएं हैं कि सर ये दो का क्यूब है, ये तीन का स्क्वायर है, ये चार का क्यूब है, ये पांच का स्क्वायर है, ये छह का क्यूब है, ये सात का स्क्वायर हमारे पास में है। तो एकांतर हमारे पास में स्क्वायर क्यूब स्क्वायर क्यूब इस तरीके से चला है। ये लॉजिक के रूप में आ जाता है, कई बार डायरेक्टली पूछ लिया जाता है आप लोगों से, इसको एक का स्क्वायर बोलो तो अगला होगा सर हमारे पास में एक दो तीन चार पांच छह सात, अगला होगा आठ, आठ का होगा क्यूब, पांच सौ बारह हमारे पास में यहां पर आएगा। इस तरीके से श्रेणी एकांतर फॉर्म में चली है। नेक्स्ट पैटर्न अगला देखो 48, 87, 165, 204, बढ़ती हुई जा रही है श्रेणी और ग्रेजुअल इंक्रीमेंट है, धीरे धीरे बढ़ी है, तो डिफरेंस हम इसके अंदर लिखेंगे। देखिए सर ये आ रहा है 88 होता तो 40 का अंतर होता, अभी 39 है। 87 से हमारे पास में आ रहा है 167 होता तो 80 का डिफरेंस होता, लेकिन यहाँ 78 का डिफरेंस हुआ। नेक्स्ट हम लोग देखें 35 और 4 39 का डिफरेंस है। फिर से हमने देखा तो यहाँ सर 78 का डिफरेंस है, फिर से हमने देखा 39 का डिफरेंस है, तो अगला 78 होगा। सर एडिशन ही चल रहा है लेकिन एकांतर एक बार 39 एक बार 79, जो संख्याएं जुड़ रही हैं उनके अंदर एकांतर यहां देखने को मिला है। तो अगला 78 आप इसमें ऐड करोगे, आठ और एक नौ, और ये सात ऐड करोगे 39 हमारे पास में होगा, थ्री डबल नाइन हमारे पास करेक्ट आंसर यहां पर आएगा। अगले पैटर्न की तरफ चलें, यहां देखो कि सर 68, 82, 110, 124 ग्रेजुअली श्रेणी बढ़ती हुई जा रही है। तो चलिए इसका डिफरेंस हम लोग यहां पर लिख देते हैं, ठीक है। डिफरेंस हुआ कि सर ये हमारे पास में बारह दो चौदह, नेक्स्ट देखा जाए तो अठारह दस अट्ठाईस का डिफरेंस है। फिर से हमने देखा तो सर यहाँ हमारे पास 14, फिर देखो 28, तो अगला क्या होगा सर? हम देख चुके हैं कि दोनों बार लग तो एडिशन ही रहा है, जुड़ रही है, लेकिन एक बार 14, एक बार 28, एक बार 14, एक बार 28, अगला 14 ऐड होगा तो ये आ जाएगा सर चार दो छह, पंद्रह एक सोलह, वन सिक्सटी सिक्स हमारे पास में आएगा। कौन से विकल्प में है? सी विकल्प के अंदर आपको दे रखा है। नेक्स्ट पैटर्न अगला देखें तो 100, 105, 92, 113, 84। नेक्स्ट हमारे पास में यहां पर क्या आएगा तो देखें कि सर ये इस तरीके से चल रहा है, इसमें धड़कन भी हमको देखने को मिला है, ठीक है। प्लस का पांच इधर, माइनस देखा जाए हमारे पास, या फिर डायरेक्ट धड़कन से आप देखोगे तो माइनस आठ माइनस हमारे पास में यहां पर आठ हुआ, तो अगला माइनस आठ होगा तो ये सेवेंटी सिक्स हमारे पास में आना चाहिए।
ठीक है, खैर पूछा हमसे ये वाली टर्म है, इधर देखो प्लस का आठ पाँच तेरह, इधर आठ जोड़ोगे तो एक सौ इक्कीस आएगा, विकल्प है हमारे पास में ए ऑप्शन। इस तरीके से देख सकते हो, ठीक है। अब अगर धड़कन से आप ना देख करके इसको एकांतर के रूप में देख लेते हो, जैसे कि आप देखो प्लस का पाँच इधर हुआ, यहाँ हमारे पास में माइनस तेरह, फिर देखा जाए तो सर ये प्लस का हमारे पास में कितना हो जाएगा, 92 से इतना आ रहा है 21, ठीक है। फिर से हमने देखा तो सर ये माइनस में कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे 16 और 13 माइनस का 29। संख्याओं में अंतर देखो 8 8 का अंतर चला है और चिन्ह प्लस माइनस एकांतर चल रहे हैं हमारे पास में, तो अगला आप 8 इंक्रीमेंट कर दो 37 होगा, वो भी प्लस का, और तब आएगा 1 2 1। तो एकांतर लॉजिक है और एकांतर लॉजिक प्लस माइनस में ऐसे चल रहा है, तो आप इसको धड़कन से पकड़ के तुरंत कर सकते हो और एकांतर देखोगे इस तरीके से आपके पास में होगा। नेक्स्ट पैटर्न अगला देखो अठारह चौवन ट्वेंटी नाइन, तो हमारे पास में सर संख्या बढ़ रही है, घट रही है, बढ़ रही है, घट रही है, इस तरीके से जा रही है। आप धड़कन से भी ऐसे प्रश्नों को तुरंत कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो <clears throat> कि सर यहां ये तीन गुना है, इधर दो का भाग, ये तीन गुना, इधर दो का भाग, इधर तीन गुना, अगला दो का भाग होगा सर नाइन थ्री हमारे पास में यहां पर आ जाएगा। कितना आएगा 93 हमारे पास। अच्छा ये दो का भाग नहीं है इस तरफ, आ, ये हमारे पास में तीन गुना दो का भाग दे दिया, फिर से तीन गुना, इधर देखा तो सर माइनस हो रहा है, ये दो का भाग नहीं माइनस हो रहा है, कितना पांच और दो, इसको भी हम कह सकते हैं माइनस का ट्वेंटी फाइव हुआ है, मत कहो भाग दो है, माइनस पच्चीस लिख दो, इधर गुणा तीन है तो अगला माइनस पच्चीस होगा वन, और ये हमारे पास सोलह वन सिक्सटी वन होगा। कौन से विकल्प में, सी में। तो क्या लॉजिक लगा कि सर अल्टरनेट लॉजिक है हमारे पास में, और अल्टरनेट लगा है किस किस का, गुणा और माइनस का अल्टरनेट हमारे पास में, गुणा और माइनस अल्टरनेट लगता है तब भी हमारे पास धड़कन बनती है। नेक्स्ट आओ अगला देखें तो चौवन छियालीस चौंतीस, संख्या बड़ी घटी बड़ी घटी घटी ही रही है लगातार है, ठीक है। देखो यहां क्या हो रहा है, माइनस का आठ, अगला देखा तो ये हमारे पास में सर माइनस का बारह, नेक्स्ट हमने देखा माइनस का आठ है, अगला देखा माइनस बारह है, अगला माइनस आठ होगा, छह यहां पर आएगा। फिर से देखो इस बार संख्याएं घट रही हैं, दोनों बार घट रही हैं, लेकिन संख्या देखो आठ छह आठ छह इस तरीके से एकांतर आपके पास में यहां पर चली है। नेक्स्ट आओ अगला देखो तो बारह बारह चौदह बयालीस छियालीस इस तरीके से हमारे पास में संख्याएं यहां पर बढ़ती हुई जा रही हैं, ठीक है। तो देखो सर यहां देखा जाए ये एक का गुणा है, इधर देखो प्लस का दो, इधर देखो तीन का गुणा है, इधर देखो प्लस का चार, इधर देखो पांच का गुणा है, इधर देखो छह का एडिशन, इधर देखो यहां पे सात का गुणा है, तो अगला आठ जुड़ेगा। एकांतर किसमें चला कि सर अल्टरनेट लॉजिक यहां पर है।
और अल्टरनेट चला है प्लस और गुणा के रूप में, ठीक है। इस तरीके से श्रेणी चली और नेक्स्ट हमारे पास प्लस का आठ यानी कि 1660 यहां पर आएगा। कौन से विकल्प में है? बी विकल्प के अंदर आपको दे रखा है। नेक्स्ट आओ, अगला देखें तो सर छः ग्यारह तैतीस पैंसठ चौदह, नेक्स्ट हमारे पास में इसके अंदर क्या आएगा? धड़कन का पैटर्न नहीं है इसके अंदर, लेकिन यहां संख्या घटी है। चलिए देखें सर, प्लस का पांच था, इधर प्लस का बाईस है। नेक्स्ट हमने देखा तो ये हमारे पास में प्लस का यहाँ पे बत्तीस है। फिर हमने देखा तो सर ये फोर्टीन यहाँ पे आया। आई थिंक कुछ तो गड़बड़ है, ये तीन अंकों की संख्या होनी चाहिए, या तो वन फोर्टी वन या फिर वन वन फोर। चलिए देखें, ये ज़्यादा सूटेबल लग रहा है, ठीक है। आ, अब हम देख सकते हैं इधर हमारे पास दुगने से ज़्यादा बड़ी संख्या है, दुगना करो प्लस का ग्यारह, ये लॉजिक हो जाएगा। फिर हमारे पास में यहाँ देखो दुगना माइनस एक है, यहाँ देखो दुगना प्लस ग्यारह, इधर देखो दुगना माइनस एक। हल्का सा टाइपिंग एरर था, बट हम बैठे, कोई भी टाइपिंग एरर हो सुधार के सही कर देंगे, तोड़ देंगे एकदम, ठीक है। तो माइनस एक प्लस ग्यारह माइनस एक प्लस ग्यारह एकांतर लॉजिक है, लेकिन एकांतर किस में लग रहा है? दुगना होने के साथ जो टर्म चल रही है उसमें माइनस लग रहा है, प्लस माइनस। तो अगला हमारे पास क्या होगा कि सर दुगना माइनस एक है, 282 माइनस एक हमारे पास 281 होगा। कौन से विकल्प में है? सी विकल्प के अंदर आपको दे रखा है, सी आपके पास करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आओ, अगला देखें, ये हमारे पास में सीजीएल मेंस के लिए यहां पर बैच हो जाता है। सीजीएल मेंस में 90 आउट ऑफ 90 स्कोर करवाने के लिए बैच आप लोगों के लिए यहां पर हो जाता है। ये जबरदस्त लेवल पे डिजाइंड अब तक के सारे पैटर्न्स के ऊपर बेस्ड ऑन सीएचएसएल में किस तरीके का मेंस में एक्सपेक्टेड पेपर है उसके आधार पे यहां पे आपकी क्लासेस होंगी। प्रैक्टिस बैच रहेगा complete live topic wise plus इसके अंदर सेट वाइज प्रैक्टिस आपको करवाई जाएगी। साथ में वीओडी कॉन्सेप्ट रिकॉर्डेड बैच आपको मिल जाएगा और फ्री टेस्ट सीरीज इसमें प्रैक्टिस के लिए आपको मिल जाती है अब तक के पैटर्न्स के ऊपर बेस्ड ऑन, ठीक है। नेक्स्ट आओ, अगला देखें, अगला पैटर्न हमारे पास 35, 33, 99, 95, 475। क्या चल रहा है हमारे पास में कि सर हमने देखा यहां हमारे पास माइनस दो है, इधर तीन गुना हुआ, इधर देखा माइनस चार है, इधर हमारे पास में पांच गुना हुआ, दो तीन चार पांच, एकांतर चला, अल्टरनेट चला सर। और चिन्हों का कॉम्बिनेशन की अगर मैं बात करूं तो ये हमारे पास माइनस और गुणा का एकांतर है। अगला होगा माइनस और हो जाएगा छह, तो 469 हमारे पास में यहां पर आएगा। कौन से विकल्प में है? बी विकल्प के अंदर आपको दिया हुआ है। नेक्स्ट आओ, अगला देखें तो one eight nine five three two three one six question mark three double seven हमारे पास में यहां पर चला है। इस तरीके से ये श्रेणी हमारे पास में चल रही है, ठीक है। तो देखिए कि सर यहां हमारे पास में अगर हम लोग देखें संख्या बढ़ रही है, घट रही है, बढ़ रही है, घट रही है, ठीक है। इससे इसमें हम लोग देखते हैं कितना डिफरेंस आ गया कि सर ये 200 होता तो 332 प्लस ग्यारह।
343। नेक्स्ट देखा जाए तो ये सर हमारे पास में, अ, 216, और जैसे ये दो नंबर आप लिखोगे आपके सामने घुटने टेक देगा सवाल। अब आपका नंबर विजन तुरंत क्लिक होना चाहिए इसके अंदर कि सर ये 7 का क्यूब है, इधर 6 का क्यूब है, तो इधर 5 और 4 का क्यूब चलना चाहिए। प्लस माइनस हमारे पास चला है तो प्लस माइनस तो चला है, लेकिन संख्याएँ ले ली क्यूब वाली हमारे पास में। तो यहां देखो प्लस 125 आप करो, कितना आ जाएगा, छह पांच ग्यारह, इकतालीस और चार सौ इकतालीस हमारे पास में आएगा। फिर आप 64 घटाओगे तो 377 हमारे पास में यहां पर आ जाता है। नेक्स्ट आओ, अगला हमारे पास में 8 16 क्वेश्चन मार्क 38 41 82 हमारे पास में यहां पर चला है, श्रृंखला बढ़ती हुई जा रही है, ठीक है। और हमारे पास में यहां देखो सर ये दुगना, इधर देखो ये भी दुगना, ठीक है। फिर आगे हमारे पास में क्या चला होगा इसमें, अगर दो तर्क हैं, ठीक है, तो देखो कि सर यहां हमारे पास में, आ, दुगना दुगना तो दिख गया, इसमें देखा प्लस का 3 है, तो हो सकता है यहाँ प्लस का 3 और यहाँ वापस से दुगना हुआ हो 19 और 19 का दुगना बिल्कुल फिट हो रहा है, यानी कि एकांतर दो तर्क थे, कौन कौन से प्लस और गुणा के तर्क इसके अंदर चले हैं और संख्याएं भी एकांतर चल रही हैं, 2 3 2 3 इस तरीके से आपके पास में चला है। नेक्स्ट पैटर्न आओ, अगला हमारे पास में इस बार दशमलव के रूप में आप लोगों से प्रश्न पूछ लिया है, ठीक है। क्या दिया है, 0.04, 0.12, 0.42, 1.68, क्या चल रहा है कि सर अगर देखा जाए तो ये हमारे पास में 3 गुना, <clears throat> इधर देखा जाए तो ये 0.30 ऐड हो गया, फिर देखो यहां देखा जाए तो सर ये 4 गुना है, यहां देखा जाए तो सर ये हमारे पास में प्लस 0.40 ऐड हो गया, फिर से देखो तो ये हमारे पास में 5 गुना यहां पर होगा। क्या ही लॉजिक लगाया, बहुत बढ़िया, ठीक है। 3 का गुणा 0.3 ऐड कर दिया, 4 का गुणा 0.4 ऐड कर दिया, तो बताओ 5 के गुणा में क्या ऐड होगा कि सर इस बार यहां पे ऐड होना चाहिए 0.50, तो वो होगा तो 10.90 यहां पर आ जाएगा, कौन से विकल्प में ये, ठीक है, 10.90 जिसको आप 10.9 भी लिख सकते हो। लास्ट डिजिट के बाद में दशमलव लगा हो तो लास्ट डिजिट के बाद में कितने जीरो आप लगा दो, सेम संख्या है, ठीक है। आगे आओ, अगला हमारे पास में देखो 7 7 5 15 11, तो धड़कन भी हमें दिखा है, ठीक है, इसके अंदर धड़कन का पैटर्न भी आपके पास में हो जाता है। देखो क्या तर्क इसके अंदर होगा कि सर यहां तो जब भी एक साथ दो संख्याएं आ जाएं तो समझ जाओ कि आपको इसके अंदर ये गुणा होने की हिंट है। अब एकांतर लॉजिक तो है, ये क्लियर है, एक बार गुणा होगा और दूसरी बार क्या होगा आपको पता लगाना है। चलिए देखें, गुणा इधर, इधर माइनस का 2, गुणा 3, इधर माइनस का 4, गुणा 5, इधर माइनस का 6, गुणा 7, इधर माइनस का आठ हमारे पास में होना चाहिए, तो 335 यहां पर आएगा। गुणा और माइनस के बीच में एक अंतर यहां पे चला है। और संख्याएं देखो, संख्याएं सीरीज के रूप में बढ़ती हुई जा रही हैं, कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स। नेक्स्ट आइए अगला देखें तो eight four nine zero nine one nine nine question mark एक सौ आठ एक सौ पांच हमारे पास में यहां पर है, ठीक है। तो देखो छह का अंतर है, इधर एक का अंतर, इधर आठ का अंतर है, यहां देखा जाए माइनस तीन का डिफरेंस हमारे पास में यहां पर है। इस तरीके से हम देख सकते हैं कि ये श्रेणी हमारे पास में बड़ी है, ठीक है। इसमें धड़कन आपको देखने को मिला तो यहां संख्याएं दो हमारे पास गायब हैं, छह से आठ, आठ से नेक्स्ट और नेक्स्ट से हमारे पास आगे आएगा, एक से ये आएगी और इससे माइनस तीन हमारे पास आएगा, तो ये माइनस का एक होना चाहिए। क्यों? एक में से दो घटाओ, माइनस का एक, फिर दो घटाओ, माइनस का तीन, तभी ये फिट होगा। तो यहां 98 होना चाहिए। दूसरा देखो, इधर प्लस का दो, इधर प्लस का दो, तो यहां दस आएगा। यानी कि शानदार लॉजिक लगा एकांतर का, वो भी एल वन में जाके। बहुत ही बढ़िया सवाल, ठीक है, सोचने पे मजबूर करने वाला सवाल है ये। 98 हमारे पास में यहां पर आएगा, कौन से विकल्प में है? डी विकल्प में आपको दे रखा है। अगला आइए, ये हमारे पास में 13 14 14 क्वेश्चन मार्क 176 आपके पास में यहां पर आया है, ठीक है। तो देखो कि सर ये हमारे पास में इस तरीके से यहां पे आया है, क्या लॉजिक होगा? अब इसमें एक चीज तो बड़ी कॉमन है, दो बार लगातार सेम संख्या गुणा का संकेत है, ये तो प्लस का एक है, प्लस का एक गुणा का एक, और फिर हमारे पास में यहां से क्या लॉजिक होगा, इतना सा करके छोड़ दिया। अब एक नालायक संख्या है, क्यों नालायक है एक, ध्यान से देखो, एक हमारे पास में देखो एक दो तीन क्रमागत संख्याओं में फिट हो जाती है, एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर इसमें फिट हो जाती है, एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब इसमें फिट हो जाती है। एक हमारे पास में एकांतर संख्याओं में, विषम संख्याओं में फिट हो जाती है, ठीक है। एक है नालायक कहीं भी फिट हो जाती है। अब हम कैसे सोचे बताओ, ठीक है। अगर हम क्रमागत लें तो इधर प्लस का दो और गुणा दो करेंगे तब तो हमारे पास 176 नहीं आ रहा, 32 आएगा। एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, इधर प्लस का चार और गुणा का चार करें तो अठारह, अठारह चौके बहत्तर, इससे भी आंसर नहीं आएगा। प्लस का एक और दो, दो का क्यूब है आठ, प्लस का आठ और गुणा का आठ करें तो ये हो जाएगा बाईस और बाईस अट्ठे छियानवे, ये फिट हो रहा है हमारे पास में। तो एक एक करके चेक करना पड़ा किस लेवल पे इसने एकदम फ्री छोड़ दिया। स्टूडेंट ही सोचेगा पूरा कैसे उसको सोचना है, और बहुत शानदार लेवल पे क्वेश्चन आप लोगों का यहां पर पूछा गया है, एग्जाम में आ चुका है ये सवाल, और इस तरीके से आपको सोचना होगा। एक को ध्यान रखो, नालायक संख्या है, ठीक है, और इसकी नालायकी आपको पता है तो आप पकड़ लोगे तर्क इसके अंदर, ठीक है। क्या आंसर आ गया कि सर प्लस का आठ बाईस हमारे पास में यहां पर होगा। नेक्स्ट आओ।
ये हमारे पास में स्टेनोग्राफर के लिए बैच हो जाता है, ये आपके पास लेटेस्ट बैच है और अगस्त के सेकंड वीक के अंदर ये आप लोगों का स्टार्ट हो जाएगा। इसको आप ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप स्टेनो की तैयारी कर रहे हैं, पूरा फोकस है स्टेनो पे, मैथ्स नहीं आती और Reasoning जबरदस्त लेवल पे स्टेनो के अंदर पूछी जाती है, तो उसको कवर करने के लिए आपके पास में ये बैच यहां पर हो जाता है। इसकी टेस्ट सीरीज भी आपको अलग से अवेलेबल है और जो बैच में एनरोल होगा उसको फ्री में टेस्ट सीरीज साथ में अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। तो लाइव प्लस वीओडी फॉर्म में ये आपके पास में यहां पर अवेलेबल है, ठीक है। नेक्स्ट आओ, ये हमारे पास में मास्टर स्ट्रोक के और भी सेशंस हैं, इनकी पीडीएफ आपको एप्लीकेशन पर अवेलेबल हो जाती है, ठीक है। और इन सारे सेशंस को देखते हुए चलो, आपकी हर एग्जाम से पहले के रिवीजन सेशन हैं, आपके स्कोर को बूस्ट करने वाले सेशन हैं, आपकी तैयारी को चेक करने वाले सेशन है एग्जाम से पहले। तो इनको जो है इस सीरीज की प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट को हमेशा मार्क करो, जब भी एग्जाम आए इसको पूरा अच्छे से रिवाइज करो। जैसे मैथ्स में फॉर्मूला सीट होती है वैसी सीट ही आपके पास में हो जाती है, ठीक है। सो that's it, मिलते हैं अगले मास्टर स्ट्रोक के अंदर। धन्यवाद।